गांव के बाहर एक पुराना खंडहर था। सालों से वह खंडहर वीरान पड़ा था। गांव के लोग कहते थे कि वहां एक भूत का बसेरा। दिन ढलते ही कोई उस खंडहर के पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। बच्चे तो दिन में भी उस रास्ते से गुजरने से डरते थे। लेकिन एक दिन गांव के तीन शरारती दोस्त राहुल, मोहन और दीपक ने खंडहर में जाने की ठान। अरे यार, भूत वूत कुछ नहीं होते, राहुल ने कहा। चलो देखते हैं क्या है उस खंडहर में। मोहन और दीपक को डर तो लग रहा था, लेकिन वे राहुल की बातों से प्रभावित हो गए और साथ चलने को तैयार हो गए। तीनों दोस्त शाम होते ही खंडहर की ओर निकल पड़े। जैसे जैसे अंधेरा घिरता गया, वैसे वैसे उनके दिल की धड़कन तेज होती गई। खंडहर के पास पहुंचकर उनकी हिम्मत थोड़ी डगमगाई, लेकिन राहुल ने कहा, अब आए हैं तो अंदर तो चलना ही पड़ेगा। खंडहर का दरवाज़ा टूटा हुआ था और उसके अंदर का माहौल भयानक था। चारों ओर धूल जमी थी और छत से मकड़ी के जाले लटक रहे थे। दीवारों पर अजीब अजीब निशान थे जो पहले कभी देखे नहीं थे। तीनों दोस्त धीरे धीरे अंदर घुस गए। मोहन बोला, लगता है यहाँ सच में कुछ है। तभी अचानक एक जोरदार आवाज़ हुई, कौन है? तीनों ने एक दूसरे की ओर देखा, उनकी सांसें अटक गई। दीपक घबराकर बोला, यहाँ से भाग चलो। लेकिन राहुल ने उसकी बात अनसुनी कर दी और आवाज़ की दिशा में आगे बढ़ने लगा। जैसे ही वे एक बड़े से कमरे में पहुंचे, उनकी आंखों के सामने एक परछाई सी उभर। वह परछाई धीरे धीरे एक आकार लेने लग। अब तीनों का डर चरम पर पहुंच चुका था। यह क्या है? मोहन ने कांपते हुए पूछ। तभी वह परछाई स्पष्ट हो गई और सामने एक छोटा सा ब्राउनी जैसी दिखने वाली आकृति खड़ी थी। वह बोल पड़ी, तुम लोग यहाँ क्यों आए हो? राहुल ने घबराते हुए कहा, हम सिर्फ देखने आए थे कि यहाँ सच में भूत है या नहीं। वह आकृति हंसने लगी, मैं भूत नहीं हूँ, मैं तो ब्राउनी हूँ। यह मेरा घर है। लोग मुझे भूत समझकर मुझसे डरते हैं, लेकिन मैं किसी को नुकसान नहीं पहुँचाता, बस शांति चाहती हूँ। तीनों दोस्त हैरान थे। तो तुम भूत नहीं हो? दीपक ने पूछ। नहीं, ब्राउनी ने कहा, मैं यहाँ सालों से अकेली रह रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि लोग मेरे बारे में जानें, लेकिन वे डरते हैं और खंडहर को भूतिया मान लेते हैं। राहुल ने कहा, हम गांव वालों को सच्चाई बताएंगे। उसके बाद तीनों दोस्तों ने गांव वालों को जाकर बताया कि खंडहर में कोई भूत नहीं है, बल्कि वहां एक ब्राउनी रहती है जो बिल्कुल हार्मलेस है। धीरे धीरे गांव वाले उस खंडहर से डरना बंद कर दिए और वहां जाने लगे। ब्राउनी ने भी गांव के लोगों से दोस्ती कर ली और अब वह खंडहर गांव वालों के लिए डरावना नहीं, बल्कि एक दिलचस्प जगह।